माँ जी, आप क्या बोल रही हैं? मैं तो सिर्फ बाजार से सामान लेकर आई हूँ। बाजार में इतनी भीड़ होती है, इसलिए मुझे ज्यादा समय लग गया। हाँ हाँ, जैसे मैं तो कभी सामान लेने बाजार में गई ही नहीं हूँ। अब यहाँ खड़ी खड़ी बातें मत बना, घर का काम कर ले। मुझे बहुत जोर से भूख लगी है, जल्दी से खाना बना ले। मानवी किचन में जाकर खाना बनाने लगती है, लेकिन मानवी के मन में वही बात चल रही थी। माधव ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? कौन है जो मेरी मदद कर सकता है? क्या मैं मीत को यह सब पता करने के लिए बोलूं? नहीं, मीत मेरी बात क्यों मानेगा? वो तो मुझसे नफरत करने लगा है और उसमें इसकी कोई गलती भी नहीं है। अगर कोई मेरे साथ ऐसा करता तो शायद मैं भी उसे माफ नहीं कर पाती। मानवी और प्रीत कॉलेज में बैठे हुए थे। मानवी, तू इतनी उदास ना हो, जो भी होगा सही हो जाएगा। कुछ सही नहीं होगा, तू जानती है मीत मुझे कितना प्यार करता है और मैं भी मीत को कितना प्यार करती हूँ। हमें कुछ ऐसा करना होगा जिसमें मीत मुझसे खुद ही दूर हो जाए। तू तो मेरी सबसे अच्छी दोस्त है, तू मुझे बता कि मैं क्या करूं। सच्चे प्यार को यदि धोखा दे दिया जाए तो सच में प्यार करने वाला इंसान टूट जाता है। क्या मतलब है तेरा प्रीत? मैं किसी और लड़के से अफेयर शुरू कर दूं? नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। मैं कब कह रही हूँ कि शुरू कर, बस तुझे ऐसा दिखाना है जैसे कि तुम मीत को प्यार नहीं करती, बाकी सब मैं संभाल लूंगी। ठीक है, जब मीत आएगा मैं उसे बोल दूंगी कि वह मुझसे बात ना करे। उसके बाद मीत वहां पर आता है।
क्या हुआ मानवी, तुम उदास क्यों बैठी हो?
मैं बिल्कुल भी उदास नहीं हूँ।
क्या मैं तुम्हें समझता नहीं हूँ? तुम मुझे बताओ तो, मैं सब सही कर दूंगा। तुम जो बोलोगी मैं वही करूंगा।
तुम मुझसे बातें करना बंद कर दो, मैं नहीं चाहती कि अब हम दोनों बात करें। उस दिन के बाद से मीत मुझसे नफरत करने लगा होगा और वह मॉल वाली घटना को तो मुझे आज तक समझ नहीं आई। वह लड़का कौन था जिसे मीत मेरा बॉयफ्रेंड समझ रहा था? वो तो महज एक इत्तेफाक था। मुझे मम्मी के लिए कपड़े लेने थे, मुझे मॉल चलना चाहिए, वहां पर अच्छे कपड़े मिलते हैं। मानवी मॉल में कपड़े लेने जाती है।
एक्सक्यूज मी, क्या आप मुझे बता सकती हैं कि पास में कोई एटीएम है क्या? मैं मॉल में शॉपिंग कर रहा था। शॉपकीपर बोला कि उसकी कार्ड मशीन खराब है, इसलिए मुझे कैश निकालना होगा।
हाँ, मॉल के बाईं तरफ एक एटीएम है, आप वहां जा सकते हैं। लड़का वहां से चला जाता है। तभी मीत वहां पर आता है।
कौन था वो लड़का?
कोई नहीं, बस ऐसे ही।
क्या बस ऐसे ही?
मीत चॉकलेट गिराकर चला जाता है। मानवी रोते हुए चॉकलेट उठाती है। यह सब कैसे हुआ मुझे नहीं पता। वह लड़का कौन था मैं तो जानती भी नहीं थी और मीत को लगा कि वह मेरा बॉयफ्रेंड है। सच में अजीब इत्तेफाक है यह जिंदगी भी ना, ना जाने क्या क्या खेल खेलती रहती है। मानवी यह सोचते हुए भूल गई थी कि वह खाना बना रही है। उसकी सब्जी के जलने की महक पूरे घर में घूमने लगी थी। उसकी सास वहां आकर, ये तू क्या कर रही है? सारी सब्जी जला दी। तुझे खाना बनाना आता नहीं है क्या? हे भगवान, मेरे तो कर्म ही फूट गए हैं। कैसी बहू मिली है? इससे अच्छा तो मैं माधव की शादी अपनी दोस्त के लड़के से कर देती तो बहुत अच्छा होता। अब खड़ी खड़ी मेरा मुंह मत देख, जल्दी से ये सब साफ कर दे। मानवी सब साफ करने लगती है। अगली सुबह
आज मेरा ऑफ़िस का पहला दिन है, मुझे थोड़ा जल्दी ही निकलना होगा।
मीत अपने ऑफ़िस चला जाता है। ऑफिशियल सूट में मीत बहुत स्मार्ट लग रहा था, जैसे कोई फ़िल्म का हीरो हो। उसे देखकर ऑफ़िस के आसपास के लड़के आपस में बोले,
क्या पर्सनैलिटी पाई है? यार, इसे तो मॉडल होना चाहिए था। ये कहाँ कंपनी में आ गया है?
मीत अपने बॉस से मिलता है। बॉस उसको सारा काम बता देते हैं। मीत एक समझदार लड़का था तो वह काम बहुत अच्छे से करता है।
ये लड़का तो मुझे लंबी रेस का घोड़ा लग रहा है। ये जॉब इसके लिए नहीं बनी। लगता है किसी मजबूरी की वजह से यहाँ पर आ गया है।
बॉस मीत के पास जाता है और बोलता है।
क्या तुम इस जॉब को लेकर खुश हो? हाँ, क्योंकि मुझे बड़ी मेहनत से ये जॉब मिला है। अगर मैं तुम्हें कोई इससे अच्छा काम दूँ तो क्या तुम करोगे? आ, मतलब मैं कुछ समझा नहीं। मेरा एक कार का शोरूम है। मैं चाहता हूँ तुम वहाँ पर मैनेजिंग डायरेक्टर बन जाओ, क्योंकि तुम्हारे बात करने के तरीके और तुम्हारी पर्सनैलिटी इस जॉब के लिए नहीं है। तुम मेरे शोरूम पर काम करोगे तो मैं तुम्हें यहाँ से दोगुनी सैलरी दूँगा।